Welcome Dear Students, Ingenitech Family के अंदर आपका फिर से स्वागत हूँ और मैं रहूल और आजम बात करेंगी NIT, AAIT और IIT के बारे में कुछ important topics के बारे में तो आप सभी को पता होगा भी TOP 20% का क्या मतलब है जो इसका time processing चल रहा है तो इसकी विज़े से भी आप अपना admission करा सकते हैं ट्रेपलाइटी और आपना अडमीशन करा सकते हैं और कि क्या चीज है हमारा 20% और किस तरीके से आप अपना कर सकते हैं, तो सारी टिटेल मा आपको इस वीडियो के अंदर आपको सारी इंफोर्मेशन मिल जाएगी, इसके वज़े से आपको जो अडमीशन मिल सकता है, और आयाटी, त्रिप्ला आटी और आयाटी को एक ते अंदर आपको और आपको गोउर्मेट को लेजिए के अनदर तो सारी वीडियो के अंदर इस topic के बारे में पूरी डीटेल में बात करेंगा है। इस से पहले मैं आपको थोड़ा कहा दू कि अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो आप मेरे चैनल को subscribe कर ली और bell icon को press कर ले ताकि आपको उनसे related जो भी information हो मैं आप तक पहुंचा पाऊएं और पूरे detail के अंदर आपको information दे पाऊँ और साथ में मैं आपको थोड़ा inform कर दो कि इसके अंदर उन्होंने students को 20% का जो क्या system है तो पूरी डिटेल के अंदर बात करेंगे और कौन-कौन सी स्टेट के अंदर कितनी करस्तिनी प्रसेंटियल है तो सारी बाते में आपको इस वीडियो के अंदर आपको दिखा दूँगा और आप अपने देखना चाहिए तो मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन में करने लेन देता हूं वाँ पर आपको सायत पर चाहिआ तो सबसे पहले इसके अंदर मैं आपको थोड़ा डिटेल में बता देता हम कि 20% क्या होता है तो हमारा क्या होता है हमें admission लेना होता है जही में के अंदर जो भी अमारे त्रिपलाइटी एनाइटी आइटी के अंदर तो वहाँ पर हमीं condition दी जाते हैं मिनिम्मम हमारे 75 marks होने चाहिए जन्रल की टीगरी के लिए नदर और OBC के टीगरी के लिए हमारे प्लस 2 के अंदर 25 marks होने चाहिए जब ही हम qualify करेंगे इन colleges में admission लेने के लिए और जो SC और ST का इडिडेट होते हैं उनको 65 marks से होते हैं वह हमारे colleges में admission ले सके भी NIT और IIIT या फिर IIT college के अंदर लेकिन अब इनोंने जो system है इसके अंदर इनोंने जो 20 percentile के अंदर भी एक system दे दिया है अगर इसके अंदर आपको जो नाम आता है अगर आप इसके अंदर आते हो तो भी आप admission ले सकते हैं IIT, IIIT, NIT जितने भी इनके अंदर आप अपना admission ख़रा सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छी बात है काफी students के 75 percent above marks नहीं जा पते हैं और काफी states में इससे उपर इनके marks नहीं जाते हैं तो इसके अंदर मैं आपको बता दूँगा अभी किस तरीके से आप अपने marks देख सकते हैं तो पूरी detail में थ 306 असाम बोर्ड इंस्ट्यूट स्टूटन्स तो यह हमारे 20 percental के अंदर आते हैं और मैं पूरी list आपको दे दूँगा कि कौन से states के अंदर कितने कितने percental के अंदर यह सारी आती हैं तो चलो शुरू करते हैं थोड़ा आगे बढ़ते हैं इसके अंदर वीडियो के अंदर और इससे पहले थोड़ा से मैं आपको फिर से request करता हूँ कि आप मेरे चैनल को subscribe कर लें ताकि आपको इनसे related जो भी information हो वो मैं आप तक चल्दी चल्दी पुचात दूँ और मैं नहीं चाहता कि इनसे आप कोई वंचीज रहते हैं मेरे तो काफे पास students के किसी लिए comment आयते तो अब यहां पर देख सकते हैं तो किस तरह के से calculate करते हैं जो आपके 20 के जो बॉर्ड के जो marks है उसमें जो NIT, AAIT या फिर GFT या फिर IIT के अंदर आपको admission चाहिए तो क्या किस तरह के से आप calculate कर सकते हैं तो यहां पर इनसे दिया है तो 20% different class 12th board marks score and the 5th subject will be considered इसके अंदर आपको 5 subject consider करनी है और किस तरह के से आपको consider करनी है पहला आपको physics तो लेना ही पड़ेगा इसके बाद chemistry और math और एक चो language अगर आपके पास हिंदी है तो हिंदी आगे पास English है तो English और एक other subject वो जिसके अंदर आपके काफी ज्यादा अच्छे marks हैं वाप उस subject को consider कर सकते है इसके बाद क्या करना होगा आपको if candidate have be appained more than one language and then language higher marks will be considered यह मैंने आपको बता दिया है और इसके अंदर आपको क्या करना है more than five fifth paper के जो one with higher marks will be considered then total marks with subject will be scale तो इसकी साबसे मतलब आपके जो 100 marks होते total उसमें से अगर आपके subject में higher marks है तो आप उसको calculate करें और उसमें से फिर आप जो 500 marks आपके उसमें से calculate करके आपके जो percentile अगर बनते हैं तो आप वो percentile में qualify हो जाएंगे तो इस तरीके से आप अपने percentile को qualify कर सकते हैं और मैं बता देता हूँ आपको वी कौन से state के अंदर कितनी कितनी percentile रहेगी तो सारी चीज़े मैं आपको इस वीडियो के उसको मैं solution निकाल सकूँ ठीक है अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा अब यहां पर इसके अंदर जो cutoff के बारे में बात कर लेते हैं जो पहले वाली cutoff है यह जो पहले वाली cutoff है यह हमारी cbsc board की percentile to 20 percentile की जो cutoff है यह इसके दो सारे 2015 से लेके 2018 तक ही दिखाई हुई है जो 2018 की 432 है OC की 405 है और ST की 388 है OC का मतलब होता है हमारा general category ठीक है और PWD के अंदर हमारे KTD888 की cutoff है अब आगे जहें इसके बाद आप देख सकते हैं अंदर प्रदेश को यह था हमारा अंदर प्रदेश का इसके अंदर प्रदेश के जो को कट ऑफ देख सकते हैं इसके बाद में थोड़ा साब को आपको आगे और के दिखा देता हूं तो इसी तरीके से मैं नोट कर लें और किस तरह से calculate करना है मैंने यह भी आपको बता दिया है किस तरह के से आप इस चीज़ों को calculate कर सकते हैं तो अभी यहां पर मैंने बताया था कि आप एक physics आप subject लें और chemistry लें और इसके बाद जो math लें इन तीन subjects को तो आपको रखना ही रखना है उसके बाद other subject लेना है जिसमें आपके higher marks बन रहे हो 100 में इसे तो आप उस subjects को जोड़के 5 जो आपके total बनते हैं तो इस इसाब से अकर उसके total आपके इंसके across बनते हैं तो आप qualify हो जाएंगे और अपनी category की इसाब से अपने marks देख लीजिए तो इस तरह किसे मैं आपको सारे states के दिख जाता हूं तो आप उस चीजों को वीडियो को रोक की इन चीजों को screenshot लेके रख सकते हैं इसके बाद यह next आजाता है हमारा असाम का असाम हाइस की हाइस स्केंडर स्कूल एड्यूकेशन के हिसाब से तो इनके जो marks से बहुत ही कम जाते हैं यह सारी चीज़े मैं बता रहा हूं यह 20% कर्टोफ के हिसाब से ठीक है यह हमारा असाम का है जननल हो जाता है 360, OBC की 357 और SC की 346 से ST की 303 है हमारी इसी तरीके से next आ जाता है हमारा यहां पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट वी हमारा कुम सा है अलिगा मुस्लिम यूनिविस्टी बोर्ड और स्केंडरी अजूकेशन अलिगर्ड तो यह हमारा अलिगर्ड के अंदर है इन्होंने यह पर पूरा मैंसें नहीं किया हो बाकिस्टूर्ट्स का तो इसका मतलब यह एक वी जो आने वाले अगर मानी जाहेगी तो अगर उन्होंने जल्दी से जल्दी अपडेट कर दिया तो बहुत ही अच्छा रहेगा कि भी आउन से पहले उनके जो कट ओफ होगी और रही बात हमारे आजाती है बिहार के वारे में तो बिहार स्कूल बोर्ड एजुकेशन के अंदर आपको एक चीज जिरूर देखनी मिलेगी तो बिहार एजुकेशन के अंदर हमारे वैसे भी बहुत कम मार्क जाते हैं इसलिए जो यहां पर जो परसेंटियल है वो बहुत कम है तो यहां पर जो स्टूर्ण से उनको काफी अच्छा फाइदा हो रहा है उनके जो मार्क्स अगर इनके अप्र जो आपका स्टेट के अंदर आपकी कटॉफ आ रही है तो इसकी आपसे अगर आपका अडिमिशन हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है कि भी आपको इसके वह प्रोस आपको अप्रोचनिटनी मिलगी कि भी आपको यहां पर एक प्लेटफोर्म मिल जाएगा भी आपको एंट्री करनेगा तो मेरे तरब से आप सभी के लिए बस इस वीडियो के अंदर इतना ही मैं आपको बताना चाहता था कि यह सब इस चीज़ें आपको इंफोर्मेशन मिल जाए और मेरे स्टूडेंस ने कमेंट किया था कि भी किस तरीके से इसको कैल्कुलिट करना है तो व किवानी बोर्ड के अंदर आता है इसे साब से इसके बाद केरला के साब से जो यहां पर कट अफ है यह सारी मैं 20 परसेंट्यल के कट अफ चाहरा है और जो स्टूरी बता रहा हूं मैं यह ऑफिसल कट आप इसके बारे में कोई बीमानी गलत में आपको नहीं दिखा रहा है यह सारी जो हमारी है, यह NIT, IIIT और GFT इनके colleges के हैं, अगर आपको IIT की भी देखनी है, तो उसका भी PDF में आपको link दे दूँगा, अगर यह सारी चीज अगर आप officially देखना चाहते हैं, तो वो भी मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूं, तो वो किस तरीके से आप देख सकते ह यहां पर GFT इनके cutoff है, ठीक है, इसम दिखा देता हूं कि इनके official cutoff है हमारी क्या जा रही है, किस तरीके से आप इन चीज को देख सकते हैं, तो यहां पर आप इनको जो सारी की official site है, वहां पर जाएंगे, इसका link मैं आपको description में देज़ोंगा, वहां पर जाएंगे, तो यहां पर नीचे आप देख सकते हैं, यहां पर नीचे आप देख सकते हैं, यहां पर नीचे आप 20% cutoff marks of IIT, और नीचे इनोंने NIT और IIIT जिसके बारे में दियो है, तो उसकी list अगर आपको जो PDF है, यह थी हमारी PDF है, यह हमारी IIT के, इसके अंदर इनोंने cutoff दे रही है, state- तो आप यह भी चीज नोट कर सकते हैं, जितने भी state से उनके एसाफ से इनोने आपे cutoff दे रही है, तो यह हमारी list थी है, इनकी हमारी IIT की, अगर आपको official IIT के देखनी है, तो वो भी आप वहां से जाके download कर सकते हैं, ठीक है dear students, आज की वीडियो के अंदर इतना ही, अगर आप कौन-कौन information चाहिए इससे related, percentage related तो आप मुझे comment करके पता सकते हैं, और फिर से कह रहा हूँ, आप मेरे चैनल को subscribe कर लें, like और share और comment जरूर करें, तो अलविदा, चलते हैं अगली वीडियो के अंदर इतना है,